नमस्कार किसान भाइयों, गाय के गोबर से कुछ अन्य घटक मिला के गोबर केक बनाने का जो एक प्रयोग है उसके बारे में हम आज विस्तार से बातचीत करने वाले हैं। किसान भाइयों के लिए फ़ायदेमंद होने वाली बहुत सारी बातें हमारे चैनल पे हम लेके आते हैं, उसी में से एक यह एक प्रयोग है। हमें पता है कि हर एक घर में एक बड़ी समस्या रहती है जिसमें घर में पाए जाने वाले कीटक, इसमें खास करके मच्छरों का एक बहुत बड़ा प्रादुर्भाव जो है हर घर में हमें बहुत बार दिखता है, हर एक सीज़न में यह हमें देखने मिलता है। और मच्छर के साथ कॉकरोच जैसे जो बाकी कीड़े हैं वो भी बहुत बार घर में त्रासदायक हमें लगते हैं। और इसके लिए हम बहुत सारे अलग अलग केमिकल स्प्रे, कॉइल्स ऐसी बातें यूज़ करते हैं जो कि हमारे सेहत के लिए भी हानिकारक होती है। तो ऐसे समय में हमें पता है कि किसानों के पास बहुत सारा पशुधन है और उसमें भी खास करके एक गाय जो है हर एक किसान के पास रहती है, क्योंकि गाय से हमें दूध मिलता है और दूध की बिक्री से किसानों को अच्छा फ़ायदा होता है। लेकिन आज के वीडियो में हम देखेंगे कि खास करके किसान भाई जो है तो गाय से उन्हें दूध मिलता है और उससे उन्हें फ़ायदा मिलता है। इससे थोड़े आगे चल के हम देखते हैं कि गाय का गोबर जो है हम कंपोस्टिंग के लिए भी यूज़ करते हैं और हमारे खेती में यूज़ करते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा वैल्यू एडिशन करेंगे हम तो और अच्छा फ़ायदा हम इससे कमा सकते हैं। तो आज का विषय मैंने आपको बताया कि गाय का जो गोबर है उसी से हम एक केक बनाने वाले हैं, जिस केक में बाकी सारी भी बातें हमने डाल रखी है। इसमें खास करके जो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ वाली बातें हैं वो हमने डाल रखी है, जिसमें जीरा है और महुआ का जो सीड रहता है उसका केक भी इसमें है। इस तरह से हमने तकरीबन 12 से 13 बातें जो है इसमें हमने मिला रखी है। और हरे कलर का आपने पाउडर देखा होगा, पेस्ट देखा होगा, तो ये नीम के पत्ते जो है उसको हमने पीस के लिया है। तो ऐसे सब गोबर में मिला के उसका हम केक बनाएंगे और उसे ड्राई करेंगे, सनलाइट में इसे ड्राई करना है। और ये बनाने के लिए भी हमने जो हमारे पास मटेरियल हर किसान के पास PVC pipe रहता है उसे ही कट करके लिया है और हमने इसे आकार देने की कोशिश की है। तो इस तरह से यह गोबर एक बार हम पूरा नीम की पेस्ट और बाकी जो मेडिसिनल आपने देखा कि तीन बातें हमने वहाँ पे रखी हुई थी, जिसमें गोबर था और नीम का पेस्ट था और तीसरा जो था कि हमने बोला कि कुछ मेडिसिनल सीड्स जो है उनका पूरा हमने उसको क्रश करके लिया था। तो ये पूरा मिक्सचर प्रॉपरली पहले मिक्स करके लेना है और अगर इसमें थोड़ी पानी की ज़रूरत लगती है तो पानी भी ऐड करना है हमें, क्योंकि इसे आकार देना है।
ये ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से इसे पूरा properly mix करने के बाद जो PVC pipe हमने कट करके टुकड़ा उसका लिया है, तो शेप देने के लिए हमें ये पूरा मिक्सचर जो है उसमें डालना है और मिक्सचर एक बार डाल के हम उसे बाहर निकालना है, तो उसको एक शेप आ जाएगा जिसे हम केक बोलेंगे। और इसे ड्राई करने के बाद हमें इसे खाली हमारे घर में जला देना है। जलाने के बाद आपको पता है कि जैसे अगरबत्ती धूप से धुआं निकलता है, इससे भी धुआं निकलेगा। और जो बातें हमने इसमें डाल रखी है, इसमें गोबरी सबसे पहली अच्छी बात यह है कि यह भी mosquito repellent और बाकी कीड़े भगाने के लिए काम आता है, तो उसका और असर बढ़े इसलिए कपूर जैसी कपूर भी हमने इसमें डाल रखा है। तो इन सभी जो इंग्रेडिएंट्स है इसकी वजह से पहले तो सबसे पहले जो मच्छर है इनको रिपेल करने में हमें मदद होगी, उसी के साथ बाकी जो घर में कीड़े रहते हैं उसको भी भगाने में मदद होगी। और सबसे अच्छी बात इसमें यह होगी कि इसका कॉस्ट जो है वो बहुत कम रहेगा। अभी हमने इसका कॉस्ट जो है वो फिक्स नहीं किया है। हम इसे जो महिला बचत गुट रहते हैं उन्हें देने वाले हैं ताकि वह इसे बना सके और उससे उन्हें अच्छा फ़ायदा मिल सके। अगर कोई किसान खुद भी यह बनाना चाहता है और इसकी मार्केटिंग करना चाहता है तो ईजीली कर सकता है, क्योंकि हम देखते हैं कि अभी तो छोटे छोटे गांव या शहर हर जगह पे मच्छर भगाने के लिए हम अलग अलग केमिकल जो है यूज़ करते हैं, तो उसकी जगह पर हम इस तरह की चीज़ें अगर यूज़ करते हैं तो इसका जो सारा फ़ायदा है वो डायरेक्टली किसानों को मिलने वाला है और दूसरा फ़ायदा जो है कस्टमर को भी मिलने वाला है, क्योंकि उसको यह चीज़ें जो है कम कीमत में मिलने वाली है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो फ़ायदा है कि केमिकल की वजह से हमारे हेल्थ के ऊपर जो एडवर्स इफ़ेक्ट होते हैं वह इफ़ेक्ट हमारे जो है वो 100% इससे कम हो जाएंगे। तो यह आज का जो हमारा यह प्रयोग है आपको कैसा लगा ये आप ज़रूर बताएं। धन्यवाद। नमस्कार।